Hello friend, welcome to my YouTube channel Farheen food magic. आज हमने जो रायता बनाया है वो बहुत ही टेस्टी रायता बना है और बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही कम मसालों से बनता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें और बताएँ कि मेरी रेसिपी आपको ये रायते की कैसी लगी और ये रायता आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। बहुत ही जल्दी बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। और अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब चलिए हम रायता बनाते हैं। सबसे पहले हमने मिक्सी के जार में धनिया ली है और दो हरी मिर्च ली है और थोड़ा सा इसमें हमने ज़ीरा डाला है, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। एक कढ़ाई में हम गर्म पानी डालेंगे, हल्का सा गर्म पानी हमने लिया हुआ है और हल्दीराम की हमने बूंदी ली है जो रायते के लिए आती है, बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही परफेक्ट रायता इससे बनता है। और हम इस बूंदी को काट कर पानी में डालकर भिगो देंगे। पाँच मिनट तक हम इसको भिगोएंगे, ज़्यादा देर नहीं भिगोएंगे, सिर्फ पाँच मिनट ही हमको भिगोना है। और ये दस रुपये का पैकेट था और ढाई सौ ग्राम दही में डालने के लिए परफेक्ट बूंदी होती है ये। दस ये दस रुपये का पैकेट ढाई सौ ग्राम दही में आप डालें। और इस अब जब ये पाँच मिनट के बाद ये भीग जाएंगे तब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। बूंदी को पानी से निकाल लिया है और सारा पानी हमने इसका निकाल दिया है। अब हमने एक बाउल लिया है, उसमें हम दही डालेंगे। ढाई सौ ग्राम दही है, गाढ़ा दही है, इसमें हम पानी भी ऐड करेंगे। अब जितना हमने दही लिया है उसका हम आधा पानी डालेंगे इसमें और इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। जब तक कि मिलाएंगे जब तक कि दही और पानी आपस में मिल नहीं जाता है, जब तक हम मिलाएंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हम और मसाले और जितनी भी चीज़ें इसमें पड़ेंगी वो डालेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसको मिला लिया है, इतना पतला हो गया है। और ज़्यादा पतला नहीं करेंगे क्योंकि हमने पानी में बूंदियों को भिगो दिया था, इसलिए वो ज़्यादा ऑब्ज़र्व नहीं करेंगी दही को। और हमने जो भी धनिया का पेस्ट बनाया था वो इसमें हम डाल देंगे, पतला पेस्ट बनाया था, और इसको अच्छे से हम मिला देंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और मिला देंगे फिर अच्छी तरीके से। इसका हमको इतना पतला ही घोल बनाना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है, ना ज़्यादा गाढ़ा करना है, बस इस तरह से ही करना है। अगर आप दही ले रही हैं, जितना आप दही ले रही हैं उसका आधा पानी डालें और जो हमने बूंदी पानी में भिगोई थी वो अब इसमें हम डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी। इसमें हम ज़्यादा मसाले इसलिए नहीं डालेंगे क्योंकि हल्दीराम के पैकेट की बूंदी में थोड़े मसाले पड़े भी होते हैं, इसलिए हम कम ही डालेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे और उसमें हम ज़ीरा डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च डालेंगे और इसको एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। इस तरह से फ्राई हो जाएगा जब ज़ीरा और लाल मिर्च, तो हमने जो रायता बनाया था वो इसमें डाल देंगे और हल्के हाथ से इसको हम चलाएंगे।
बहुत ही टेस्टी रायता बनता है, आप ज़रूर ट्राई करें। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट करें कि रायते की रेसिपी आपको कैसी लगी और आपको जो भी रेसिपी देखनी है वो भी कमेंट करें और बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। ये रायता आप इंजॉय करें और ज़रूर कमेंट करें और बताएं कि आपने ये रायता बनाया है कि नहीं। और बहुत ही जल्दी रायता बनता है और हल्दीराम की भुजिया आप जो भी बूंदी आती है वो आप ज़रूर लाएँ, उसी का ही रायता बनाएं। अल्लाह हाफिज़।